प्रियों विद्यार्तियों, मैं दिग्विजे आज के प्रानिशास्त्र व्यक्यान में अपना चलरा टॉपिक Embryonic Induction के बारे में ही आगे के बारे में चर्चा करेंगे हमने पूर्व के व्यक्यान में Induction की परिभाशा और Speman और Mangold के Experiment के बारे में प्रारंबिक चर्चा की थी उसके पश्चात आज इस टॉपिक पर अपन बात करना चाहते हैं उसी को आगे Continuity के अंदर ये सब होता क्यों है एक जो निशेचित अंडा होता है उसमें जो साइटो प्लाजमिंग का पदार्थ पाई जाते हैं वो अनिकुल समान मात्रा में अंडे के अंदर स्थित नहीं रहते हैं उनका डिस्टिबूशन असमानी होता है ये जो डिफरेंट साइटो प्लाजमिंग के कंपोनेंट्स हैं उन्हें अपन मौर्फो जेनेटिक डिटर्मिंट्स कहते हैं और ये मौर्फो जेनेटिक डिटर्मिंट्स ही कंट्रोल करते हैं आगे के सारे जितने भी स्पेसिफिक सेल टाइप से उनके कार्य को इस चीज़ को अगर विज्ञानिक शब्द देना हो तो इसे डिफरिंसियेशन कहते हैं विभेधन कहते हैं तो एक जो जाइगोट होता है उसके अंदर कंप्लीट इन्फरमेशन होती है कि वो किस प्रकार से एक वियस्क के अंदर परिवर्धन करेगा ये बहुत जटल प्रक्रिया होती है इसको समझना इतना आसान नहीं होता इसको समझने के लिए स्पीमेन ने ये जो प्रयोग किये वो इस डिफ्रेंशेशन प्रक्रिया को ही समझने की और कदम थे उनके अनुसार जब मेंड़क के भ्रून का एक्टोडर्म अलग करके उसको एक सेपरेट पेट्रे डिश के अंदर कल्चर किया जाता है और परिवर्धन उसको बढ़ने दिया जाता है ग्रो करते हैं तो हम पाते हैं कि वो एक्टोडर्म की कोशिकाएं निश्चित रूप से उस कल्चर मीडियम में बढ़ती हैं लेकिन बढ़ने के साथ में जो एक सामाने ब्रून में कारे करती है वैसा नहीं करती सामाने ब्रून के अंदर यही एक्टोडर्म की कोशिकाएं नर्वस सिस्टम का निर्मान करती है लेकिन यहां इस पेट्र डिश्च के अंदर इन में परिवर्धन तो हो रहा है लेकिन जो उसका मुख्य कार्य है नर्वस सिस्टम मनाने का वो देखने को नहीं मिलता इसी प्रकार से जब हम इस एक्टोडर्म को एक फ्लैप के रूप में उठा कर उसके नीचे स्थित मीजोडर्म है उसको उटाते हैं और एक्टोडर्म को पुनवापस लगाते हैं फिर होने वाले परिवर्दन को देखते हैं फिर भी पाते हैं कि इसके अंदर नर्वस सिस्टम का निर्मान नहीं हो रहा अर्थात यह दर्शाता है कि मीजोडर्म कुछ ऐसी चीज़ करता है ऐसे संदेश भेजता है एक्टोडर्म को जिसके कारण से यह एक्टोडर्म सेल्स यह नर्वस सिस्टम में कनवर्ट होते हैं अर्थात नर्वस सिस्टम के निर्मान के लिए एक्टोडर्म के साथ साथ मीजोडर्म की भी अवशक्ता होती है ये इसी experiment के अंदर दिखाया गया है ये दौनों चीज़े जो मैंने अभी बोली है वो आपके सामने इस प्रकार से ये मैंने pen से लिक कर भी आपके सामने रखा है कि किस पी मैंने ये दो प्रकार से किस प्रकार से ये experiment किये थे उसके बाद में ये दिखाये गया एक सामान्य तोर पर किस प्रकार से neural plate बनती है, neural fold group बनता है, neural fold बनता है और बाद में अंत में neural tube बनती है एक सामान्य embryologic में ये दोनों petri dish के अंदर इसको अलग किया अपने एक्टोडर्म के टुकड़े को और फिर इसको अपने आगे ग्रोग किया है तो पाते हैं कि एक्टोडर्म की कोशिकाओं की संख्या तो बढ़ रही है लेकिन जो उसका मूल कारे है nervous system का निर्मान करना उस प्रकार का इसमें nervous system का निर्मान नहीं हो रहा अब आता है कि embryonics यह इसमें परिभाशा ही दिये और परिभाशा हैं देने के बाद में जैसा मैंने पिछले आख्यान में आपको बताया था जिसको अंग्रे जी के अंदर यह कह रहे है the capacity of some cells to evoke a specific development response in other is a widespread phenomenon in development और इसी को इन्होंने embryonic induction का है कि किस प्रकार से कई कोशिकाएं ब्रून की प्रेरक का काम करती है और उस प्रेरक के द्वारा ही आगे परिवर्दन विबिन प्रकार के cells का होता है यह चित्र जो सामने दिये गए हैं यह दौनों Spiman और Mangold के 1923 का जो उन्होंने experiment किया था उसके बारे में लिखा हुआ है और यह दोनों साइंटिस्ट के चित्र हैं मैंने इनके पिछले व्यक्यान में इनको अरजित नोबल पुरुसकार के बारे में जिक्र किया था विद्यार्टियों ध्यान रहे इनको कौन सा पुरुसकार और कब मिला है उसका विशेश रूप से आप ध्यान रखना क्योंकि यह परिक्षा की द्रश्टी से इट एक अल्सो इंड्यूशी यह फिर सेकेंडरी उंब्रियों की जब बात करता है थो अपन इसमें देखेंगे सेकेंडरी उंब्रियों यह इसको इसने जो भी यह करता है प्राइमरी इज़्य पिल में थे ने डॉर्सल लिप जो पहल्पिछला एक्स्परिमेंट अपने क होता है और उसे अपने डॉरसलिप अրिया को चारिय को प्राइमरी औरनाइज़र अपना कार्य करती है उससारी प्रक्राइमरे इंड़क्षन कहते हैं can embryonic induction कितने प्रकार का होता है embryonic induction के प्रकार पढ़ने से पहले जो चीज आपके सामने नहीं आई है वो मैं थोड़ा सा का आपको बोल कर ही बताऊंगा कि की प्रैमरी embryonic induction को जानने से पहले जो भुरूनिय परिवर्धन में induces होते हैं उनकी समझ उनकी भूमिका को समझने के लिए spima ने ये transplantation किया एक भुरूनिय आंच को किस भुरून पर रोपित करते हैं इस आदार पर transplantation कई प्रकार के होते हैं पहला है autoplastic स्वरोपित प्रत्यारोपन किसी भुरूनिय आंच को उसी भुरून में प्रत्यारोपित करना स्वरोपित प्रत्यारोपन कहलाता है दूसरा है होमोप्लास्टिक समरोपित प्रत्यापन जब एक भुरूणी अंश को उसी जाती के अन्य भुरूण में प्रत्यारोपित किया जाता है तो उसे समरोपित प्रत्यारोपन कहते हैं तीसरा है विशम रोपित हिट्रो प्लास्टिक जब भुरूनी अंश का प्रत्यारोपन एक वंश की दो जातियों के मध्य किया जाता है उसको अपन हिट्रो प्लास्टिक कहते हैं और चौथा प्रकार का होता है जीनो प्लास्टिक जीनो प्लास्टिक का मतलब होता है उपित प्रत्यारोपन जब प्रत्यारोपन दूर के संबंद वाले प्राणियों के मद्य किया जाता है तो इसे जीनो प्लास्टिक कहते हैं जैसे मेंडक और भेट इनके मद्य में अगर आप करो तो यह कहलाएगा जीनो प्लास्टिक अब जीनो प्लास्टिक करने के बाद में इतना जानने के बाद में अब अपना आते हैं प्रकार, embryonic induction के प्रकार, embryonic induction दो प्रकार का होता है, पहला है endogenous और दूसरा है exogenous, इस डाइग्राम के माध्यम से भी समझाने की कोशिश किये endogenous क्या होता है, लेकिन endogenous को समझने के लिए, जब कोशिक आएं, स्वेम द्वारा उत पन, प्रेरकों के प्रभाव से विवेदन करने लगती है, तो इसे अंतर जाती है प्रेरन कहते हैं, endogenous induction कहते हैं, इस प्रकार के प्रेरन में रसाइनिक प्रेरकों का विकास कोशिकाओं के भीतर ही होता है, यहाँ पर यह अपने, यह कौर्डा मीजोडर्मल सेल्स का दिया, अब दूसरा है, एक्सोजीनस, भाईये जात, एक कोशिका स्वेम प्रेरित ना होकर अन्य उत्कों या कोशिकाओं के विवेदन प्रेरित करते हैं, उसे भाईये जात प्रेरन कहते हैं, जैसा कि पूर में वरनित है, primary induces के प्रभाव से अंतरवलन के प्रेरना होती है, जिसके कारण, Brune में, Arkentron का विकास होता है, Arkentron के विविन अंग विकास के दौरान, विविन संरचनाओं का विकास को प्रेरित करती है, अतरविन आर्केंट्रोन के विविन भाग, विविन विविन प्रेर को का कार्य करते हैं, यही exogenous का आपको उधारन दिया गया है chord amisodermal cells के द्वारा neural plate का किस प्रकार से formation होता है यह exogenous दो प्रकार के हैं homeotic, homeotic के बारे में बता है और दूसरा heterotopic जब यह प्रेरक different types of organs different group of cells या tissues के द्वारा प्रेरन करते हैं तब इसको heterotopic exogenous कहते हैं यह दोनों इसके उधारन भी दिये हैं आपके सामने तो इस प्रकार अपना embryonic induction, primary induction इसका यह topic आज पूरा होता है जिसके अंदर अपने पहले परीभाशा परीभाशा के बाद में प्रत्यारोपन चार प्रकार के उनके बारे में चर्चा की और फिर embryonic induction के प्रकार यह अपने चर्चा की मैं परीभाशा और उधारन सहीत विद्यार्तियों इसका भी home assignment मैं आज आपको देऊंगा क्रपया करकर assignment मुझे पुनह वापस complete करकर भेजा करे whatsapp पर ताकि मैं जान सकूँ जो मैंने कुछ पढ़ाया है वो आपने ध्यान से सुना है और समझा है अगर फिर भी आपके किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो whatsapp के माध्यम से या मेरे personal phone mobile phone पर आप मेरे से जिग्यासा पूछ सकते हैं जब मन करें तब आप मेरे को phone कर सकते हैं चौबिस घंटे में आपके लिए उपलब्द हूँ आप जब चाहें तब phone करकर इनका उत्तर मेरे से ले सकते हैं और अगर आप assignment करते रहेंगे तो मेरे को भी मेरे द्वारा जो आपको बताये जा रहा है उसके बारे में आप लोगों की समझ और जानकारी की जानकारी मिलती रहेगे बहुत बहुत धन्यवाद